में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गूगल पे एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है तो दोस्तों अब जो है आपको कोई भी एप्लीकेशन में ट्राई करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप जो है गूगल पे से ही लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको जो है इंस्टेंट की इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है। तो दोस्तों किस तरह से जो है गूगल पे में आपको लोन मिलेगा, कैसे अप्लाई किया जाएगा, सारी जानकारी मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में घंटी वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना इस तरह की काम के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है गूगल पे एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अगर आप इसको पहले से यूज़ कर रहे हैं तो आपके सामने इस तरह से आएगा। अगर आप इसको जो है फर्स्ट बार डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो आपको जो है सिंपल सा इसमें अपना अकाउंट बनाना होता है। मोबाइल नंबर से रजिस्टर्ड करेंगे, उसके बाद में अपना जो है बैंक अकाउंट इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपको जो है इसमें उसी नंबर से अकाउंट रजिस्टर्ड करना है जो भी नंबर जो है आपके बैंक अकाउंट में लिंक है, तभी आपका बैंक अकाउंट इसमें ऐड हो पाएगा। तो जैसे ही आप आपका यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड हो जाता है उसके बाद में आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है एक्सप्लोर का एक ऑप्शन दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पर एक्सप्लोर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर एक्सप्लोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अभी जो है आपको ब्लैक स्क्रीन दिख रही होगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर गूगल पे एप्लीकेशन एक सिक्योर एप्लीकेशन है, इसमें जो है आप किसी प्रकार का कैप्चर नहीं ले सकते हैं। तो मेरे पास इसका स्क्रीनशॉट है, आप जो है देख सकते हैं इस तरह से कुछ आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपको जो भी लोन एप्लीकेशन है जिसको जो है गूगल पे के साथ जिस भी एप्लीकेशन का टाइप है, जो भी गूगल पे एप्लीकेशन जो है जिस भी एप्लीकेशन से लोन देती है वो आपको सभी की सभी एप्लीकेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि मनी व्यू एप्लीकेशन, कैसी एप्लीकेशन और भी कई सारी एप्लीकेशन है जो यहाँ पर आपको नहीं दिख रही होंगी, लेकिन आप जो है अपने में जब लोन के लिए अप्लाई करोगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारी एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी। तो जिस भी एप्लीकेशन से आप लोन लेना चाहते हैं, जैसे कि मनी व्यू एप्लीकेशन से, कैसी कैसी एप्लीकेशन है, तो आप जो है सिंपली आपको यहाँ पर गेट क्रेडिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर जो है मनी व्यू लोन एप्लीकेशन से अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पर गेट क्रेडिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पर गेट क्रेडिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है पाँच लाख तक का लोन मिल जाता है, स्टैंड के स्टैंड आपको यहाँ पर अप्रूवल मिल जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर जो है लोन अप्लाई करने के लिए तीन स्टेप का कंप्लीट करना होता है। यहाँ पर जैसे कि सबसे पहले आप अपनी अमाउंट को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में केवाईसी को कंप्लीट करेंगे, अपलोड डॉक्यूमेंट करेंगे, यहाँ पर जो है सीधे आपके बैंक अकाउंट में जो भी पैसा है वो भेज दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है सबसे पहले आप चेक एलिजिबिलिटी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
पहले मैं आपको मनी व्यू एप्लीकेशन से लोन लेना बताता हूँ, उसके बाद में बाकी जो यहाँ पर एप्लीकेशन से लोन मिलता है उसमें भी मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले चेक एलिजिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर चेक एलिजिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप अपने यहाँ पर एक मेल डालेंगे, जो भी आपके google pay में है ईमेल आईडी वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगी। ये अगर नहीं है तो आप यहाँ पर डालेंगे, उसके बाद में साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर जो भी google pay में होगा वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। उसके बाद में आपको अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने ये इस तरह से आ जाएगा। आप यहाँ पर सबसे पहले आपको जो है अपना यहाँ पर फर्स्ट नाम डालना है, उसके बाद में लास्ट नेम डालना है, अपना एम्प्लॉयमेंट सेलेक्ट करना है, आप सैलरी बेस पे काम करते हैं या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है। उसके बाद में आपकी मंथली इनकम कितनी है वो आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद में आपकी फैमिली की इनकम कितनी है वो आप यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपका जो है PAN card number automatically fetch हो जाता है। अगर आपका यहाँ पर पैन कार्ड नंबर फैक्स नहीं होता है तो आप अपना यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालने का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। वहाँ पर आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे। तो मेरा यहाँ पर जो है पैन कार्ड ऑटोमेटिकली फैक्स हो गया है। तो मैं यहाँ पर यस this is correct के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। उसके बाद में यहाँ पर जो है आपको अपनी एजुकेशन को डालना है, आप कितना पढ़े हुए हो। उसके बाद में आप अपना यहाँ पर बिजनेस नेम डालेंगे और गेट ऑफर के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर फैक्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है इस तरह से फैक्सिंग चलेगी, आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे जो है यहाँ पर एक लाख का लोन अप्रूव हुआ है। इसको लेने के लिए आपको जो है यहाँ पर ई एम आई चाहो तो आप यहाँ पर ई एम आई भी क्रिएट कर सकते हो। अगर छः महीने में इसका रिपेमेंट आप करोगे तो आपकी सत्रह हज़ार की ई एम आई बनेगी। अगर आप यहाँ पर बारह महीने में रिपेमेंट करते हो तो आपकी यहाँ पर नौ हज़ार रुपये की ई एम आई बनती है। अठारह महीने के लिए लेते हो तो आपकी यहाँ पर छः हज़ार रुपये की ई एम आई बनती है। तो आप जो है मैं यहाँ पर जो है छः महीने के लिए लेना चाहता हूँ तो आप यहाँ पर अप्लाई नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे आप यहाँ पर अप्लाई नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपको जो है यहाँ पर चार जो है और चीज़ें यहाँ पर अपलोड करनी होती हैं। पहला यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड अपलोड करना होगा। उसके बाद में एड्रेस प्रूफ के लिए आपको अपनी वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड एक चीज़ को जो है अपलोड करना होता है। उसके बाद में आप अपना यहाँ पर जो है बैंक स्टेटमेंट जो है डाउन अपलोड करेंगे। उसके बाद में आप अपनी यहाँ पर एक साफ़ सुथरी सेल्फी को अपलोड करेंगे। उसके बाद में कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपका जो है यहाँ पर फैक्स होगा। फैक्स होने के बाद में जो भी आपको लोन मिलेगा वो आपके बैंक अकाउंट में इस तरह से ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है congratulation your loan amount has been distribute your bank account. तो आपके बैंक अकाउंट में जो है आपका पैसा भेज दिया गया है। अब चलिए बात करते हैं जो लोग कैश ई एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपल आप यहाँ पर जो है गेट क्रेडिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप यहाँ पर गेट क्रेडिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसकी सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। यहाँ पर आपको चार लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा। यहाँ पर जो है आपसे प्रोसेसिंग फ़ीस भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर जीरो परसेंट यहाँ पर आपसे प्रोसेसिंग फ़ीस दिखा रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर थोड़ा सा जो है चार्जेस लग जाता है। सौ परसेंट यहाँ पर जो है ये डिजिटल एप्लीकेशन है, इसमें आप जो है ऑनलाइन लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है गूगल पे एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।